अस्सलाम वालेकुम good morning everyone welcome to my channel the pure love stories. तो कैसे हैं आप सब? होप आप सभी अच्छे होंगे, मैं भी ठीक ठाक ही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी Ehsaas Pyar Ki episode 33। जो पूजा है वो अपनी होठों में एक हाथ रखते हुए वो तुरंत निकल जाती है जो है रूही की कैबिन से। इधर रूही अपने काम कर रही थी लेकिन उसके फेस में स्माइल थी और पूजा वो तो निकलते हुए सोचती है मनी मन कि ये ये वाला कोई बात हुई, मतलब नताशा जी ने मेरे यहाँ पे छुई तो ये क्या मेरी गलती है, मैंने जानबूझकर बोली कि हाँ आप यहाँ पे टच कर लो, ये, ये उनके चक्कर में बाइट पर गई, ये, ये भी कोई बात हुई। तो ये जो है वो मन में सोचते सोचते एकदम से जाती है अपने साइड पे। आना देखती है कि जो पूजा है वो एक हाथ से अपने लिप्स को सहला रही थी, तो वो, वो हंसती है। वो पहले अपना जो काम वो कर रही थी वो ख़त्म करती है और जो है वो थोड़ी सी साइड होती है पूजा की तरफ और बोलती है ओह मोहतरमा क्या हुआ, काट ली क्या मैम ने? जैसे ही ये बोलती है तो पूजा घूर के देखते बोलती है कि, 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 क्या काट ली, मतलब क्या काट ली? तभी आना बोलती है रिलैक्स, मजाक कर रही हूँ, तू इतनी क्यों भड़क रही है, हुआ क्या है तेरे यहाँ पे, क्या हुआ? तभी वो बोलती है कुछ, कुछ नहीं हुआ, मेरे यहाँ पे क्या होगी, कुछ नहीं हुआ, तू अपने काम करना। तभी आना बोलती है अरे यार मैं अपनी काम ही की हूँ, काम ख़त्म करके देखी तू अपनी होठों को सहला रही है, क्या हुआ ये तो बता, कहीं मैम ने काट ना दी हो। तो भी एकदम से पूजा बोलती कि यार तू ना, एक तो ना तुम दोनों, तुम और वो मिश्का जी दोनों मिलके छेड़ते रहते हो यार, क्या है, मैं तेरी दोस्त हूँ या तभी एकदम से जो है आना बोलती अरे दोस्त यार तू तो मेरी जान है, जाने मन, तू तुझे नहीं छेड़ेंगे तो किसको छेड़ेंगे ज़रा ये बता तू। तो पूजा बोलती कि यार बस करना यार प्लीज़, काम कर अपना अपना। तो वो एकदम से आना हंसती है, बोलती है चल कोई ना, मैं छेड़ूंगी नहीं, अब काम करते। ये लोग काम करने लगते हैं। उधर रूही की फ़ोन में एकदम से कॉल आती है। वो कॉल में किसी को इंस्ट्रक्शन देती है कि उसका काला चिट्ठा जो है मेरे सामने आनी चाहिए, जी तुम्हें एक दिन का वक्त देती हूँ, उसका जो भी है, जो जितने सारे कंपनियाँ वो हैंडल करता है वो सारे के सारे मेरे पास आ जानी चाहिए डिटेल्स, कौन सी कंपनी है, किस विषय में है वो, किस, हाँ हाँ सब कुछ मेरे पास ही आनी चाहिए। एक एक डिटेल को पकड़ो और लेके आओ, कुछ भी छोड़नी मत। तभी सामने से बोलती है, ओके मैम, एक दिन का वक्त काफ़ी है, हम करते हैं। रूही फ़ोन काट कर देती है। इधर मिश्का एकदम से रूही के कमरे में जाती है तो बोलती कि क्या हुआ? तो रूही बोलती है कुछ नहीं। तो बोलती कि मैं तो मुँह लाई थी तेरे यहाँ पे वो मालिश करने के लिए। तभी वो बोलती कि उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, वो हो गई है ऑलरेडी। तभी मिश्का घूर के दिखता है, बोलती कि हैं, हो गई ऑलरेडी, मतलब तू कैसे की खुद खुद की मालिश? तभी वो बोलती अरे नहीं ना, वो वो पूजा जी आई थी। तभी जैसे ये बोलती तभी मिश्का बोलती आय हाय पूजा जी, हाँ हाँ पूजा जी। तभी वो बोलती अरे क्या है, मतलब पूजा आई थी तो उसने वो कर दिया है मूव से, अब थोड़ी बेहतर लग रही हो। तभी एकदम से मिश्का बोलती हाँ हाँ अब तो बिल्कुल परफेक्ट लगेगी ना, तो अब स्वस्थ हो जाएगी, मतलब अब तो तुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। अरे तेरा ना वो था कि वो अपनी महबूबा के हाथ से वो जो मालिश होती है ना, हाय क्या होती है, मतलब तभी एकदम से रूही बोलती है कुछ ज़्यादा हो रही है, अरे वो तो बस कर जा, चुप कर जा, क्या है। तभी वो बोलती कि कुछ नहीं कुछ नहीं, चल मैं तो कुछ काम से ले आई थी और ये लेके आई थी ताकि कर सकती हूँ। तभी वो जो रूही बोलती कि आप पर ज़रूरत नहीं है अभी। तभी मिश्का भी बोलती कि हाँ पता है पता है। तो दोनों मिल के कुछ काम वगैरह देखते हैं। तभी लंच का वक्त हो जाता है तो रूही एकदम से बोलती कि लंच नहीं करनी है क्या? तो मिश्का देखते बोलती हाँ करनी तो है, क्यों? तो रूही बोलती है नहीं टाइम हो गई है तो इसलिए बोली मैं। तो बोलती है हाँ तो हो गई है हो गई, इसके इसमें क्या बड़ी बात है। उधर तभी जो पूजा है और आहाना है वो दोनों भी बोलती कि यार लंच का टाइम हो गया और मिश्का जी कहाँ रह गई, अभी तक नहीं आ रही है। तभी वो बोलती कि मुझे क्या पता। तभी रूही की एकदम से कॉल जाती है पूजा की तरफ। तो पूजा जैसे ही देखती तो वो तुरंत उठाती है, बोलती कि जी जी मैम। तभी रूही बोलती कि क्यों लंच नहीं करनी है क्या? तो पूजा बोलती है करनी तो है मैम, पर तभी एकदम से रूही बोलती कि तो अगर करनी है आ जाइए मेरे केबिन पे, मिश्का यहीं पे है और आहाना को भी लेके आइए। ये बोल कर कल कट कर देती है। इधर जो है आना बोलती कि क्या हुआ? तभी पूजा बोलती कि वो मैम की कैबिन में जानी है, चल। तो आना बोलती कि तू चल, मुझे क्यों बुला रही है, मैं क्यों जाऊँ? तो पूजा बोलती कि, कि तुम्हें भी बुलाई है ना इसलिए। तो आना बोलती मुझे मुझे क्यों? तो पूजा बोलती है यार तू ना एक तो सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल, क्या कौन बनेगा करोड़पति में है क्या तुम? और मैं वहाँ पर कंटेस्टेंट कि तुम मुझसे सवाल पे सवाल कर रही है, मुझे सही जवाब देनी होगी। तभी आना हंसती है और बोलती दे देना, करोड़पति हो जाएगी तू। तभी पूजा बोलती कि उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, तू चल। ये दोनों अपने अपने टिफ़िन उठाते हैं और जाते हैं वहाँ पे। तो देखते हैं वाकई मिश्का वहाँ पे इंतज़ार कर रही थी और रूही भी। तो दोनों जाते हैं, दोनों बैठते हैं। तो एकदम से रूही बोलती कि हाँ तो हाँ शुरू कर है। तभी वो बोलती, आना बोलती कि वो आप लोगों का लंच का है, आप लोग नहीं करेंगे क्या? तभी मिश्का बोलती है हमारा आते ही होंगे, तुम दोनों शुरू करो। तो दोनों हैं वो स्टार्ट कर देते। तभी एक स्टाफ आते हैं नॉक करके डोर, और वो अंदर आने के लिए बोलते हैं। तो स्टाफ के हाथ में कुछ खाना वगैरह थे वो रखते हैं और वो चला जाता है। इधर रूही और मिश्का भी हल्की सी वो कुछ खाने लगती है। खाते खाते एकदम से पूजा आज भी जो है वो चिकन करी और राइस लाई थी तो वो खा रही थी। तो रूही बड़े प्यार से उसको खाते हुए देख रही थी। वो अपनी महबूब महबूबा को इतनी सुकून के साथ खाते देखे किसको ना सुकून मिलेगी यार। वो बड़े प्यार से बस पूजा की तरफ देख रही थी। तभी मिश्का की भी नज़र जाती है और मिश्का साइड से बोलती कि हाँ हाँ ये कर लो पहले, मतलब आहे भर लो पहले, खाना भूल जाओ। तभी वो देखते बोलती कि क्या है तू एक चीज़ को छोड़ती नहीं, सीधा पकड़ लेती, क्या है? तभी वो बोलती हाँ तो सामने अगर खुल्लम खुल्ला ये सब करोगे तो मैं पकड़ूंगी ना, तुम करना बंद कर दो, मैं पकड़ना बंद कर दूंगी। तभी जो है वो बोलती है यार तेरा ना कुछ भी नहीं हो सकती, तो चुपचाप अपना खाना खाने लगती है। तभी जो है वो पूजा जो है बोलती कि वो ए, एक बार मेरे यहाँ से ट्राई करोगे आप दोनों, बहुत अच्छी बनी है चिकन करी, एक बार खा के देखो। तो जो मिश्का है बोलती है अच्छा खिला दो फिर। तो एकदम से थोड़ी सी आगे जाती इधर रूही घूर के देखते और बोलती कि क्यों तू तू, तू हाथ से नहीं खा सकती क्या? तभी मिश्का बोलती तुझे क्या प्रॉब्लम है यार, देखो तुम ना चम्मच से थोड़ा सा खिला दो मुझे, मैं टेस्ट करके देखती हूँ कैसी है।
तो पूजा बोलती कि नहीं आप हाथ से खिला दो, हाथ हाथ से खिला रही हूँ ना मैं, खा लो। इधर एकदम से रूही भी घूर के देखते हैं और बोलती कि क्यों आपको इतनी वो क्या मची है कि सबको हाथ से ही खिलानी होगी, चम्मच उठाओ और वहाँ से खिलाओ। तो पूजा एकदम से देखते हैं और बोलती कि क्या है मैम, खिला तो रही हूँ ना, कुछ दिक्कत है क्या? तो वो बोलती कि नहीं तो फिर मुझे पहले खिलाओ। मिश्का घूर के देखते हुए बोलती कि भाई ये क्या बात हुई, मतलब वो पहले मुझे बोली थी कि मुझे खिलाएगी। तभी रूही भी बोलती हाँ तो खा लेना ना, पर पहला निवाला मेरी नाम की। देखिए पूजा जी मैं बोल रही हूँ। तभी पूजा एकदम सस्ते बोलती कि आप दोनों क्या बच्चों की तरह बिहेव कर रहे हो। हाँ ना, तो बड़े मज़े के साथ वो अपनी खाना खा रही थी और इन तीनों की हरकतें देख रही थी। उसको बड़ा मज़ा आता है ये सब देखने में। तभी पूजा बोलती है अब बच्चों की तरह बिहेव मत कीजिए, मैं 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 खिला दे रही हूँ। तभी रूही बोलती कि मुझे कुछ नहीं पता, पहला निवाला है आपका मेरे नाम की, फिर आप खिला सकती हो उसका हाथ से, वरना आप चम्मच चम्मच से खिलाओ इसको। तभी रूही जो है ये सब बोलती है तो मिश्का बोलती है अरे मैं तेरी दोस्त हूँ, क्या हुआ? तभी वो बोलती है देख दोस्त है या जो भी हो, देख चम्मच से खानी है तो खा ले, वरना पहली निवाली मेरे नाम की होगी, फिर तू खा सकती है। तभी मिश्का बोलती है हे भगवान मेरी माँ ठीक है पूजा तुम पहले अपनी इसको अपनी इनको ज़रा ठंड करो, इसकी इसकी भूख मिटाओ पहले, फिर मैं खाती हूँ, कोई बात नहीं। मिश्का की बात सुन के जो पूजा है वो थोड़ी सी शर्मा सी जाती है, ब्लश करने लगती है, जिसे देख के मिश्का बोलती कि अरे है खुद ही शर्मा गई है, ये शर्मो हया तो देखो। पूजा तुम इतनी क्यूट मत बना करो यार, वैसी भी लोग तुम्हारे पीछे पड़े हैं, अगर इतनी क्यूट बनोगे तो पता नहीं क्या ही कर लेंगे तुम्हारे लिए। आएगी ना क्यूट हो तुम। जैसे ये बोलती है ना तो पूजा को वो चीज़ याद आती है कि जो नताशा ने उसकी लिप्स को टच की थी और रूही ने उसी जगह पे बाइट की थी, वो चीज़ सोच के ना वो एकदम से खांसने लगती है। तभी तुरंत रूही उठती है, वो एकदम से उसको वो होता है ना जब लोग खांसने लगते हैं तो सर पे टैप करते हैं, बोलती अरे तो तुम तुम ठीक हो, अरे मैंने बोला है कि अगर खाना खाते हो तो आराम से खाया करो। वो तुरंत उठती है और अपनी साइड से मतलब अपनी जो टेबल है वहाँ पे से वो पानी का बॉटल निकालती है और ओपन करके उसके पास देती है और अपने हाथों से उसे पानी पिला रही थी। ये देख के मिश्का बड़े गौर से रूही की तरफ देख रही थी तो आहाना उसके बगल में ही थी। आहाना थोड़ी सी लो वॉइस में पूछी कि क्या देख रहे हो आप?
तभी मिश्का बोलती है I am just shocked ये रूही और पहले की रूही में ज़मीन आसमान का अंतर है। वो रूही किसी से कोई मतलब ही नहीं थी, किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं थी। उसको बस अपना काम, पैसा और अपना इंजॉयमेंट के पीछे भागी थी वो। उसको कोई रिश्तेदारी, कुछ कुछ चीज़ से या थी, यहाँ तक दोस्ती तक उसके लिए कुछ नहीं थी। लेकिन आज की रूही में ज़मीन आसमान का अंतर है। I am so much happy for her. आज की रूही को देख के मुझे बहुत अच्छी लगती है, पता है। तभी एकदम सहाना बोलती कि हाँ तो लाजमी है, प्यार तो अच्छे अच्छे को भी बदल देते हैं, ये जीता जागता एक सबूत है। तभी जो है वो हंसती है और बोलती कि that's true but I am so much happy for them. ये हमेशा ऐसे ही एक दूसरे का ख्याल रखते रहे। तभी आहाना बोलती कि पूजा की तरफ़ से बिल्कुल गारंटी मैं हूँ, क्योंकि पूजा की नेचर ऐसी है, केयरिंग। हाँ थोड़ी सी वो <clears throat> थोड़ी सी वो, वो हो जाती है पैनिक में, वो उस चीज़ को वो हैंडल नहीं कर पाती, लेकिन बाकी समझदारी में कमी नहीं है उसमें। तभी जो मिश्का है वो बोलती है I know that. तो ये दोनों जो है खाने लगते हैं। तभी उधर रूही बोलती है आप आराम से खाइए या फिर मैं खिला दूँ आपको, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी आना और मिश्का थी। तो पूजा बोलती है अरे नहीं मैं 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 खा सकती हूँ, आपको खिलाने की ज़रूरत नहीं है। तो रूही बोलती ठीक है तो खा सकती है आप, आराम से खाइए, कोई जल्दी नहीं है। तो बोलती है हाँ ठीक है। तो वो अब जो है एक निवाला लेती है रूही की तरफ करती है। तो बोलती है लीजिए आप खाइए। तो रूही वो थोड़ी सी आगे होती है तो वो बड़े प्यार से उसकी हाथों से वो खाती है, बहुत टेस्टी भी लगती है। बोलती है हम्म अच्छी है। तभी बोलती है सिर्फ अच्छी है। तभी रूही बोलती है नहीं चिकन करी बहुत ही अच्छी है और राइस के साथ परफेक्ट। तो खाने लगती है। तभी मिश्का बोलती है यार देखो इतनी तारीफ़ सुन के ना मुझसे रहा नहीं जा रही है, खिला दो यार। अच्छा ठीक है यार, चम्मच से ही खिला दो यार, तुम्हारा अपने वो इसका तुम्हारे इनका मन रख लो यार, चम्मच से ही खिला दो मुझे, अब क्या ही कर सकते। तभी पूजा हंसती है तो वो बोलती कि नहीं कोई बात नहीं, हाथ से खिला सकती हो ना, रूही की तरफ देख के बोलती। तो रूही बोलती कि हम्म। तो वो जो है वो भी खिलाती है एक निवाला जो है मिश्का को। तो मिश्का भी जब खाती है ना तो बोलती है O M G it's so yummy, हम्म, बड़ा मज़ा है यार। तभी आना बोलती यार दोनों को खिला दिया, अकेले बच गई सिर्फ़ मैं, मुझे भी एक निवाला खिला दे तो पूजा हंसती है और उसे भी एक निवाला खिला देते। तो चारों मिल के वहाँ पे जो है लंच करते लंच करने के बाद पूजा और आहाना चली जाती है, मिश्का भी अपनी केबिन में जाती है। ये लोग अपना बचा कुचा जो काम है वो करने लगती है। वो करते करते ऑफ़िस एकदम से टाइम ख़त्म हो चुकी है, ऑफ़िस ख़त्म होती है। तो अब आहाना का क्या होता है, उसका रोज़ रूटीन बन जाती है कि वो पहले जो है मिश्का को उसके फ्लैट में छोड़ेगी और फिर वो जाएगी अपने घर। ऐसा ही होता है आज भी मिश्का और आहाना निकल जाते हैं। इधर पूजा जो है वो जाती है रूही की कैबिन में, वो पहले नॉक करती है तो रूही बोलती है कि क्या आप भूल गई हो कि आपको मेरे कैबिन पे आने के लिए नॉक करना नहीं होगी। तो बोलती कि वो सॉरी। तो वो जाती है अंदर, देखती है रूही ना जो है वो सर टिका के अपनी चेयर पे बैठी हुई थी। तो बोलती कि क्या हुआ? तभी रूही बोलती कि कुछ नहीं यार, थोड़ा सा सर में दर्द हो रही है, पता नहीं क्यों, वो शायद मैंने रात को प्रॉपर तरीके से सोई नहीं थी। तो वो बोलती कि आपको क्या इशू है, हर बार आपका सर दर्द हो जाती है। तभी वो बोलती है अरे यार मुझे माइग्रेन इशू है, इसलिए सर दर्द लाजमी है आना, अब क्या ही कर सकते हैं। तभी वो बोलती कि इस साइड पे आ जाइए ना। तो जो है वो उस साइड पे जो पूजा जाती है, काउच पे एकदम बैठती है। तो इधर रूही भी उठती है, वो जाती है काउच में, वो बैठने लगती है। तभी पूजा बोलती है नहीं आप मेरे यहाँ पे सर रख के सो जाइए। तभी वो बोलती कि अरे यार क्यों नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, तुम आराम से बैठो। तभी वो बोलती कि प्लीज़ ना। तो वो उसके साथ जो है लैप पे सर रखती है और काउच पे सो जाती है। इधर जो है पूजा उसकी सर को आहिस्ता आहिस्ता करके दबाने लगती है। रूही को इतनी ज़्यादा सुकून मिलती है ना, वो उसी अंदाज में उसको कमर से हक करती है और वैसे ही उसकी लैप में अपने सर को टिका के वो सो जाती है। पूजा बड़े प्यार से उसे देख रही थी। रूही सोते वक्त इतनी क्यूट लग रही थी ना कि वो अपनी नज़रों को हटा ही नहीं पा रही थी। उसे इतनी प्यार आती है रूही के ऊपर कि क्या बोले। तो रूही को वो देखते देखते एकदम से उसकी फॉरहेड पे किस करती है। जैसे ही फॉरहेड पे किस करती है, रूही थोड़ी सी ऊपर की तरफ करती है और बोलती है अब फॉरहेड पे कर दी हो तो यहाँ पे भी कर दीजिए एक। जैसे ये बोलती तो पूजा घूर के देखते बोलती कि आप सोए नहीं। तभी वो जो रूही है बोलती कि हाँ मैं तो सो ही रही हूँ, अगर आपने फॉरहेड पे दे दिया तो अब इसमें मतलब वो लिप्स को अपनी थोड़ी सी ऊपर करके जो फेस के वो दिखा रही थी। पूजा हंसती है तो एकदम से ना उसे शर्म तो आ रही थी, लेकिन वो एकदम से वो थोड़ी सी वो झुकती है और उसकी लिप्स को हल्की सी जस्ट छू के एकदम से किस करके वो अब फिर से एकदम रूही एकदम से पूजा की तरफ़ देखे बोलती, ये क्या बात हुई? मैंने तो ये इनकम्प्लीट है, आप पूरा कीजिए, ये क्या बात हुई? बस होठों को थोड़ी सी छू के पीछे हो जाना। तभी पूजा हंसती है और बोलती कि देखिए, जितनी मिली है ना, उतनी में खुश रहा कीजिए आप, अब तो यही मिलेगी आपको, इससे ज़्यादा नहीं। तभी वो बोलती कि हाँ ये क्या बात हुई? तो एकदम से ना उठ के बैठती है और पूजा को बड़े प्यार से देख रही थी। पूजा बड़े क्यूट तरीके से वो स्माइल कर रही थी। तभी जो है एकदम से देखती है जो रूही, वो थोड़ी सी इमोशनल हो जाती है। वो रूही पूजा की हाथ को पकड़ती है, अपने सर सर में लगाती है। तो पूजा बोलती है कि क्या कर रही हो? तभी रूही बोलती है कि पता नहीं, जब से आप मेरी ज़िंदगी में आए हो ना, जब से मुझे ये एहसास हुई है कि मुझे आपसे प्यार हो गई है, मेरे दिल में ना अजीब सी एक डर जो है बैठ चुकी है। मुझे ऐसा लगता है ना कि कहीं कोई आएगा और अगर आपको मुझसे छीन लेगा तो तो मैं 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 जीऊँगा कैसे? प्लीज़ प्लीज़ आप मुझे कभी छोड़ के मत जाए ना। जैसे ये बोलती तो पूजा एकदम से उसे हक करते और बोलती कि क्या बोलते रहते हो आप, ऐसा कुछ नहीं होगी, आप क्यों ऐसे सोच रही हो? अरे कोई मुझे आपसे छीन नहीं पाएगी, क्या बोल रहे हो आप? तभी वो बोलती कि पक्का ना आप मुझे मुझे छोड़ के नहीं जाओगे ना? तभी पूजा बोलती कि ये सब बातें ना अपने दिमाग में मत लाओ प्लीज़, आप भी ना ये सब क्यों सोच रहे हो अभी? तभी रूही बोलती कि मेरे अंदर ये डर पता नहीं क्यों आ गई है, मुझे लगता है कि अब आस पास के लोगों में से पता नहीं कौन आए और आपको मुझसे छीन ले। तभी पूजा बोलती कि ऐसी नहीं हो सकती, आपसे छीनना नामुमकिन है, प्लीज़ ये सब मत सोचिए आप। तो रूही एकदम से उसे हक करती है और ये दोनों दोनों एक दूसरे को ही हक करके ही रहते हैं। करीब जो है आधे घंटे तक ये दोनों एक दूसरे को हक किए हुए थे। तो रूही एकदम से पीछे होती है तो देखती है वक्त ख़त्म हो गई है। तो वो बोलती कि चलिए आपको छोड़ के आती हूँ। तो उठती है और वो पूजा को उसके घर तक छोड़ आती है एज़ यूजुअल जैसे वो छोड़ती है। फिर वो आती है, वो आके अपने फ्लैट में आती है। फ्लैट में आती ही मिश्का उसके लिए इंतज़ार कर रही थी। तो मिश्का बोलती कि छोड़ आई? तभी वो बोलती कि हाँ। तो मिश्का देखती है वो थोड़ी सी वो अपसेट है, लो वॉइस बात कर रही है। तो वो बोलती है क्या हुआ, अभी तक तो सब ठीक ठीक थी, अभी क्या हुआ? तभी वो बोलती कि कुछ नहीं हुआ यार, कुछ नहीं। तभी वो बोलती कि अरे बोल तो सही, हुआ क्या है, परेशान क्यों दिख रही है तू?
तभी रूही बोलती कि नहीं यार, कुछ नहीं। तो मिश्का बोलती कि क्या सोच रही है नताशा के बारे में कि वो पूजा की? तभी वो बोलती कि हाँ यार, पता नहीं एक अजीब सी डर ना मेरे मन में बैठ गई है कि आस पास से पता नहीं कौन आए और पूजा को मुझसे छीन ले। ये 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 डर ना अलग ही है। मैं मैं खुद को काम नहीं कर पा रही हूँ। तभी मिश्का हंसती और बोलती कि कोई बात नहीं, जब कुछ कोई चीज़ हमारी दिल के बहुत ज़्यादा करीब होते हैं ना तो उसको खोने का भी डर बहुत होती है। लाजमी है डोंट वरी. और तू है ना सारी चीज़ को हैंडल करने के लिए। लेकिन एक तो बात ना, जब नताशा जो है ना, इसकी बात ना हम समझ नहीं पा रहे हैं। आखिर इसके मन में है क्या कि ये वाकई में मिस पूजा के पीछे पड़ी है? तभी रूही होती है यार, पर गई तो तो बोलती अरे तू है ना, I know, तू अपनी कीमती चीज़ को संभालने के लिए। तभी एकदम से जो रूही है बोलती है वो चीज़ नहीं है यार, वो चीज़ नहीं है, वो मेरे लिए बहुत ख़ास। तभी वो बोलती कि हाँ हाँ तेरी वो ख़ास इंसान, तेरा दिल, तेरी जान, यही ना। तो रूही बोलती कि हाँ ना। तो मिश्का बोलती कि हाँ तो अपनी जान की सलामती के लिए तुझे जो करनी होगी मुझे अच्छे से पता है, तू करेगी उसकी हिफाजत पे। तभी रूही बोलती कि पहले ना इस नताशा की इंटेंशन को जाननी होगी यार। तभी रूही पूजा सॉरी जो मिश्का बोलती हाँ वो तो तू जान लेगी, I know you very well. तभी बोलती कि हाँ तो वो फ्रेश वगैरह होती है, डिनर वगैरह करके एज़ यूजुअल हर दिन की तरह जो डिनर करते हैं, कमरे में जाते हैं, पूजा से थोड़ी बात करके सो जाते हैं। अर्ली मॉर्निंग होती है, जो पूजा और आहाना है ये लोग ऑफिस चले जाते हैं। इधर जो मिश्का और रूही है ये भी ऑफिस जाती है। ऑफिस जाके सबसे मुलाकात होती है, गुड मॉर्निंग विश वगैरह होती है। तो एकदम से जो रूही है वो मिश्का की तरफ देखती है और बोलती कि देख मुझे दूसरे साइड पे जानी है, मतलब वो नताशा की वहाँ पे। तभी मिश्का बोलती कि मैं आऊँ क्या? रूही बोलती कि नहीं मैं जाती हूँ, पहले मैं देख के आती हूँ क्या वहाँ पर क्या सिचुएशन है। तभी मिश्का बोलती कि ठीक है पर मैं आती हूँ ना, क्या दिक्कत है। तभी वो बोलती कि नहीं तू ऑफिस हैंडल कर, मैं जाती हूँ। ये बोल के रूही निकल जाती है और जाने से पहले पूजा को वो बोल दी थी कि मैं थोड़ी सी बाहर जा रही हूँ।
तो जाती है। इधर मिश्का आती है आना और पूजा के पास और बोलती है कि क्या कर रहे हो गर्ल्स, तुम्हारा मैडम तो गई खड़ूस। तभी पूजा एकदम से बोलती है वो खड़ूस नहीं है, वो थोड़ी सी स्ट्रिक है। तो एकदम से मिश्का बोलती है हाँ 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 नहीं वो खड़ूस थोड़ी है, वो तो मतलब क्या बोले लव <laughs> क्या मैं बोलूँ यार। तभी आना भी हंसती है और बोलती है कुछ मत बोलिए ना, अब इनको उनकी वो खड़ूसनेस भी प्यारी लगेगी, हम क्या ही कर सकते हैं ना। तभी मिश्का भी हंसती है और पूजा की तरफ़ देख के बोलती कि हाय ये प्यार भी ना क्या क्या रंग दिखाती है। तभी वो बोलती है ये आप दोनों ना बस मतलब इंतज़ार करते रहते हो कि कब एक चीज़ को पकड़ोगे आप दोनों, और बस शुरू हो जाती हो। तभी जो है मिश्का हंसती है और बोलती है कि अब क्या ही करे, तुम दोनों इतनी क्यूट क्यूट हरकतें करते हो ना, हम इग्नोर नहीं कर पाते। तो बोलती है हो गई ना बस। तो ये लोग जो है काम करने लगते हैं। उधर दूसरी ओर रूही पहुँचती है नताशा के ऑफिस में। नताशा अपनी कैबिन में वो किसी से बात कर रही थी। वो बोलती कि वो फ़ोन में कुछ इस तरह से इस तरह की बात कर रही थी कि यार यार जब से उसको देखा ना तो पता नहीं ये मेरी पूरी बॉडी में अलग सी फील होने लगी। जब मैंने उसको पहली बार छुई थी, मतलब हाँ अनएक्सपेक्टेडली बाय मिस्टेकली यार, मेरे पूरी बॉडी में सेंसेशन आ गई थी। वो इतनी क्यूट है ना, तो सबसे खूबसूरत तो उसकी आँखें हैं। जब भी मैं उसकी आँखों की तरफ देखती हूँ मैं खो सी जाती हूँ, दीवाना बना देती है यार, इतनी क्यूट है। हाय पता नहीं क्या वो वक्त कभी आएगी कि मैं उसके करीब जा पाऊँगी। I am fall in love with her यार। जैसे ही ये सुनती है तभी एकदम से डोर नॉक होती है, और ये सारी बातें ना सुन चुकी थी रूही। वो जैसे ही डोर नॉक करती है तो एकदम से नताशा की भी जो नज़र है वो जाती है डोर के तरफ। तो रूही को देख के वो थोड़ी सी वो घबरा सी जाती है, वो एकदम से उठती है, अपनी फ़ोन कट कर देती है और बोलती है अब बाद में बात करती हूँ। तो वो बोलती है अरे रूही आप इतनी सुबह यहाँ पे? तो रूही बोलती है हाँ वो आपके साइड का काम देखने आया हूँ। तो बोलती कि हाँ हाँ आओ अंदर आओ, कॉफ़ी पियोगी? रूही मना कर देती है और बोलती है नहीं मैं कॉफ़ी पी के आई हूँ ऑफिस से। तो बोलती कि हाँ आओ, तो कैसा चल रहा है, मिस पूजा कैसी है? जैसी ही मिस पूजा के नाम वो सुनती है ना, रूही अपनी मुट्ठी कंच लेती है। तो रूही एकदम से बोलती कि आया यहाँ मैं हूँ, आप मिस पूजा की बात कर रही है, क्यों कुछ ज़्यादा इंटरेस्ट है क्या उनमें? तभी ना जो नताशा है वो एक अलग सी स्माइल पास करती है और बोलती कि बात ऐसी नहीं है, बात तो कुछ और ही है, एक्चुअली अच्छी है, बहुत बहुत अच्छी लड़की है। तभी जो है रूही बोलती है वो तो मुझे भी पता है कि अच्छी लड़की है।
लेकिन बात ये है कि आप मुझसे बात करने के लिए उसका ज़िक्र करते हो तो थोड़ी वो चीज़ अलग सी लगती है। तभी नताशा बोलती कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, चलो तुम्हें दूसरे साइड का काम दिखाते हैं। तो वो एकदम से एक फ़ाइल निकालती है, अपने सारे बहुत सारी चीज़ों को दिखा रही थी, लेकिन रूही की दिमाग में तो कुछ और चल रही थी। जिस तरह से नताशा ने बोली I fall in love with her, ये चीज़ ना उसके दिमाग में एकदम से पिन कर गई है। वो बस उसी बारे में सोच रही थी कि कहीं ये ये पूजा के बारे में तो बात नहीं कर रही थी। वो यही सोच रही थी, उसका ध्यान नहीं थी। तभी एकदम से नताशा बोलती कि रूही क्या हुआ मिस रूही? तो ये रूही एकदम से बोलती कि वो नहीं नहीं कुछ नहीं, हाँ दिखाइए आप। तो वो जो है वो फाइल वगैरह देखने लगती है और तभी ना वो बोलती कि देखिए यहाँ पे तो बहुत इशू है, ये सारी चीज़ को हैंडल करने के आप इस तरह से नहीं, आप इस तरह से करो, सारी चीज़ को ट्रैगल करो और जो दूसरे साइड का जो प्रोजेक्ट है वो काम शुरू कर दो। आप सारे लोगों को ये इंस्ट्रक्शन दे दो कि ये शुरू कर दें अलग साइड पे, और आ, मैं कल साइट से भी होके आऊँगी, अगर आप चाहो तो आप भी चल सकते हो मेरे साथ। तो नताशा भी बोलती कि हाँ श्योर, भाई को बुलाओ क्या, वो भी एक बार चल के देखेंगे क्योंकि भाई भी इन्वॉल्व है। तभी ना जो रूही बोलती कि हाँ जैसे आपकी मर्ज़ी, अगर आप चाहे तो मिस्टर ओबरॉय की वो बोल सकते हो, हम चल के देख लेंगे। तभी ना एकदम से नताशा जो है बोलती कि तो एक काम कीजिए ना, आप अपने सारे दोस्तों को ले आइए ना, इंक्लूडेड मिस पूजा। फिर से पूजा की बात सुन के आप रूही को इतनी गुस्सा आ रही थी कि हर एक टॉपिक पे उसको पूजा चाहिए ही चाहिए। तो एकदम से बोलती कि मिस नताशा आखिर आप चाहते क्या हो, ज़रा क्लियर बताओगी, क्योंकि मिस पूजा का यहाँ पे कोई मैटर है नहीं, हर एक बात पे आपको वो चाहिए, क्या मैं पूछ सकती हूँ इसका वजह? जैसे वो ये बोलती है ना तो एकदम से नताशा जो है स्माइल करती है और वो कुछ बोलने वाली थी लेकिन वो बोलती नहीं है। तभी रूही बोलती है बोलिए आखिर क्या दिक्कत है, वो मेरी एम्प्लॉय है आपको पता है ना। तभी ना नताशा एकदम से बोलती है एक्चुअली मिस रूही मैं ना आपसे एक चीज़ मांगनी चाहती हूँ। तभी रूही बोलती कि क्या क्या मांगनी चाहती है आप? तभी नताशा बोलती कि आ, एक काम कीजिए ना, आप आपकी ये जो एम्प्लॉय है जिसको आपने पीए रखा है, मतलब मिस पूजा को, वो हमें दे दीजिए ना, हमारी कंपनी उनको अच्छे तरीके से एक अच्छी जॉब ऑफर करेंगे एक अच्छी पोस्ट के लिए। आपके वहाँ पे जिस पोस्ट है वो मुझे पसंद नहीं है। जैसे ही ये बोलती है रूही एकदम से खड़ी हो जाती है और बोलती है कि माइंड योर लैंग्वेज, क्या बोल रहे हो आपको पता भी है, वो कोई चीज़ है जो मैं आपको दे दूँगी। तभी नताशा बोलती, अरे आप तो एक शौक हो गए और गुस्सा भी, गुस्सा होने की क्या बात है, मैं तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी उनको दे रही हूँ, मेरे कंपनी से उनको एक अच्छी पोस्ट ऑफर होगी, तो क्यों नहीं, अगर कैरियर के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले तो भला कौन मना करेगी, मैं वही उस हिसाब से आपको बोल रही हूँ। तभी रूही बोलती कि नहीं, वो मेरे ऑफिस में है और मेरे ऑफिस में ही रहेगी, आप ये सोचना भूल जाइए कि वो कभी आपके ऑफिस में ज्वाइन करेंगी, ठीक है। और एक और बात miss Natasha Oberoi, please stay away from her. तभी नताशा वो एकदम से थोड़ी सी वो भी चिढ़ जाती है और बोलती है कि आखिर क्या रिश्ता है आपका उससे, जो हर बार आप उसके पीछे एकदम से दीमक के जैसे लग जाती हो। मैं बात उससे उसके लिए कर रही हूँ, आपके लिए थोड़ी ना कर रही हूँ, सिर्फ एम्प्लॉय तो है। तभी रूही को इतना गुस्सा आती है, वो बोलती कि एम्प्लॉय नहीं है, माए ये माइंडेड ये रखिए अपने दिमाग में कि वो सिर्फ एम्प्लॉय नहीं है और वो वो आपके ऑफिस में कभी नहीं आएगी, कभी नहीं, ये तय मैं करूँगी। तभी नताशा बोलती है अजीब बात है, आखिर है क्या रिश्ता आपका, वो तो बताइए। तो रूही बोलती है रिश्ता चाहे जो भी हो, आप मेरे बिजनेस पार्टनर है उस हिसाब से रहिए, लेकिन आपका मेरे ऑफिस की किसी की कोई भी एम्प्लॉय के साथ कोई नाता नहीं होनी चाहिए, सिर्फ आपका नाता मुझसे होनी चाहिए क्योंकि मैं आपका बिजनेस पार्टनर हूँ। तभी नताशा बोलती है कि हाँ ठीक है, पर वो मेरे दोस्त है। तभी वो बोलती है कि वो दोस्त मेरे वजह से ही हुई, तो उस दोस्ती कायम रखने की रखना है तो रखिए, लेकिन सही तरीके से, गलत तरीके से नहीं। आप जो करने की कोशिश कर रही हो वो कभी नहीं हो सकती। तभी नताशा बोलती है आखिर मैं क्या करने की कोशिश कर रही हूँ ये आपको कैसे पता मिस रूही अरोरा। तभी रूही बोलती कि देखिए मुझे चैलेंज मत करिए। नताशा भी अब जोश में आ जाती है और बोलती है कि मुझे ना चैलेंज करने में बड़ा मज़ा आती है, तो करके देखते हैं ना। मैं ना अब सीधी बात पे आती हूँ, अब तो मैं बैक से खेल रही थी, अब फ्रंट में आके खेलूँगी। वेल सीधी सीधी बोलूँ, I love पूजा। जैसी ये बोलती है ना, रूही घूर के उसे देखती है तो नताशा बोलती है कि क्या दर्द हुआ दिल में? I know, I know you also love her. जिस तरह से आप उसे देखती हो, जिस तरह से आप उसे उसका केयर करती हो, उसको सेव करती हो, पता तो चली गई मुझे।
जिस तरह आपका रिएक्शन होती है मेरे करीब जाने से उसके पास। हर चीज़ ध्यान है मुझे, पर अब क्या ही करे, दिल आ गई उस पर I fall in love with her और मुझे वो किसी भी कीमत में चाहिए। सिर्फ़ उसके कारण ही मैंने आपको बख्श दिया, वरना ये जो टेंडर आप ले ही हो ना, बस एक ही घंटे में सब कुछ नष्ट कर देती मैं। सिर्फ़ और सिर्फ़ उनके कारण छोड़ दिया आपको, क्योंकि कहीं ना कहीं वो आपके साथ जुड़ी हुई है। तभी रूही बोलती कि ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि वो आपकी हो। Because if I love her she also love me तभी जो है नताशा थोड़ी सी चुप हो जाती है, वो कुछ नहीं बोलती है। तभी नताशा बोलती है, ये तो वक्त बताएगी। अब वक्त का खेल है, हम तो वक्त आने पे बताएँगे। फ़िलहाल मुझे लगता है कि आज आप कुछ ज़्यादा ही गुस्से में हैं। फ़िलहाल आप अपने ऑफिस में जाइए, कल साइट में मिलते हैं। और हो सके तो मिस पूजा को भी लेके आइएगा। जैसे ये बोलती तो रूही बोलती है कि कुछ ज़्यादा हो रही है तुम्हारी नताशा। नताशा बोलती है ज़्यादा तो मैंने अभी तक कुछ किया नहीं, पहले करने तो दीजिए। हाँ, अपनी मोहब्बत के लिए लड़ना तो पड़ेगा ना, बिना लड़े ऐसे कैसे जीत जाएगी आप। तभी वो बोलती कि वो कोई गेम थोड़ी ना है कि मैं उसके लिए लड़ूँगी, आप क्या बोल रहे हो। तभी नताशा बोलती कि देखिए कंपटीशन होनी चाहिए ना, अब आपने इतनी नायाब चीज़ खुद के लिए चूज़ की है तो उसके कंपटीशन तो होनी चाहिए। कॉम्पिटिटर मैं हूँ, चलो देखते हैं क्या करेंगे आप। और मुझे एक बार ट्राई करने दीजिए तो पता चलेगी ना कि क्या वो वाकई में आपको प्यार करती है। अगर प्यार सच्चा है तो मेरे पास थोड़ी ना आएगी वो। तभी नताशा <clears throat> जो रूही बोलती कि क्या वो कोई गेम है? हाँ, क्या गेम है वो? वो एक इंसान है। आप ना, मैं बोल रही हूँ, मुझे कुछ ऐसे करने में मजबूर मत करो जो मैंने किया नहीं कभी। तो ये नताशा भी बोलती कि चलो देखेंगे आखिर आप क्या ही कर सकते। ये बोल के नताशा एकदम से बोलती कि ठीक है, मैं, मुझे कुछ काम है, मैं अभी निकलूँगी। इधर रूही एकदम से उठती है और चुपचाप वो उसके कैबिन से निकल जाती है। उसको वही चीज़ बार बार पिन पिन कर रही थी। वो बहुत ज़्यादा जो है फ्रस्ट्रेट हो चुकी थी। उसे इतना गुस्सा आती है कि क्या बोले। वो सीधा जो है एकदम से जाती है क्लब में।
क्लब जो है, वो वैसे क्लब तो ओपन ही थी, लेकिन अभी कुछ दिन बाद क्लब जो है वो बंद करने की सोची थी। तो राजवीर जैसे ही रूही को देखती हो थोड़ा सा शौक होता है, क्योंकि बहुत दिन बाद रूही आया है। तो बोलती कि मैम आप कैसे हो? तो रूही कुछ बात नहीं करती, वो सीधा जाती है, वो बार सेंटर पे बैठती है और वहाँ पे वो ड्रिंक करने लगती है। वो इतनी गुस्से में थी तो राजवीर भी बहुत शौक था। तभी वो एकदम से कॉल करता है पूजा को। पूजा जैसे ही फ़ोन उठाती है तो थोड़ी सी शौक होती है राजवीर की कॉल देख के और बोलती है क्या हुआ, तू ठीक है? अचानक मुझे कॉल इतनी दिन बाद? तभी वो बोलता है अरे यार क्या हुआ, कुछ दिक्कत है क्या, ऑफिस में कुछ हुआ क्या? तो वो बोलती कि नहीं, क्यों, क्या हुआ? तभी वो बोलती कि यार वो तेरी मैम यहाँ पे आई है। तो पूजा थोड़ी शौक होती है, बोलती कि मतलब मतलब क्या है? तभी वो बोलती है अरे यार तेरा मैम मतलब मिस रूही वो यहाँ पे आई है और ड्रिंक कर रही है। जैसे ये सुनती है पूजा शौक होती है, बोलती कि क्या बोल रही है? तो राजवीर बोलता है कि हाँ यार वो आई है यहाँ पे और ड्रिंक कर रही है। जैसे ये बोलती है पूजा तो समझ नहीं पा रही थी कि अचानक हुआ क्या है। तो पूजा बोलती कि फ़ोन ज़रा उनको दे, नहीं रुक मैं फ़ोन करती हूँ। तभी वो फ़ोन करती है रूही को। रूही देखती है कि किसका कॉल आई है और वो फ़ोन देख के ना वो उठाती नहीं है, वो बस पीते जा रही थी। करीब दो कॉल करने के बाद भी जैसे कॉल नहीं कर उठाती है तो वो फिर से राजवीर को कॉल करती है और बोलती है कि उनको कॉल दे, उनको फ़ोन दे ज़रा। तो वो एकदम से वो जाती है रूही के पास और बोलती कि मैम वो, तो रूही देखते बोलती कि क्या है? तभी वो बोलता है कि मैम वो कॉल है आपका। तो रूही घूर के देखते और मेरा कॉल तुम्हारे फ़ोन में? तो बोलती कि प्लीज़ मैम बात कीजिए। तो एकदम से वो फ़ोन लेती है और हेलो बोलती है। तभी पूजा एकदम से बोलती कि आप वहाँ पे क्या करने गई हो? जैसी ही रूही पूजा की आवाज़ सुनती है वो एकदम शांत हो जाती है, वो कुछ नहीं बोलती। तभी पूजा बोलती कि मैंने पूछा आप वहाँ पे क्या करने गई हो, बताओगी मुझे? हाँ, जो रूही है वो तो कुछ बोल ही नहीं पाती, वो एकदम शांत थी, वो कुछ नहीं बोलती। तभी जो पूजा बोलती कि अभी की अभी आप ऑफिस आइएगा, अगर नहीं आते हो तो आधे घंटे बाद मैं खुद क्लब में चली जाऊंगी। अगर आप चाहते हो कि मैं क्लब में ना जाऊं तो बेहतर है आप जल्दी से ऑफिस आइए। ये बोल के वो कॉल कट कर देती। इधर रूही एकदम से घूर के देखती है राजवीर को और बोलती कि उसको किसने कहा कि मैं यहाँ पे हूँ? हाँ, तो राजवीर चुप हो जाता है, वो सर जो है वो झुका लेता है। तो रूही एकदम से उठता है, वो जो ग्लास उसके हाथ में थी वो एकदम से फेंक के मारती है ज़मीन पे और वहाँ से चुपचाप निकल जाती है। वो अपनी कार लेती है और वहाँ से सीधा ऑफिस आती है। पूजा उसके कैबिन में ही थी, वो सीधा जाती है कैबिन में तो देखती है पूजा उसके टेबल के साइड पे अपने दोनों हाथ को फोल्ड किए खड़ी थी। तो बोलती कि हाँ क्या हुआ? तभी वो बोलती कि आप क्लब क्यों गई थी? तभी पूजा बोलती, रूही बोलती कि नहीं बस वो थोड़ी सी ऐसे ही ऐसे ही गई थी मैं। तो बोलती कि देखिए मुझसे ना झूठ मत बोलिए, ये जो आँखें झुका के बात कर रही हो आप, मैं समझ पा रही हूँ, इतना तो समझ गई हूँ आपको, बोलिए क्या हुआ? तो रूही बोलती कि कुछ नहीं हुआ पूजा, तो तुम तुम अपने काम करो, मैं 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 बाद में बुलाती हूँ तुमको प्लीज़। तो बोलती कि नहीं मुझे बोलिए ना कि क्या हुआ, क्या हुआ, और ये उदास क्यों हो आप, ये आखिर रेड क्यों है, क्या हुआ, कुछ कुछ दिक्कत है, कुछ परेशान है? तभी वहाँ पे मिश्का भी आती है, तो मिश्का भी देखती है रूही की हालत, तो वो भी पूछती कि क्या हुआ, गुस्से में है क्या, ये आँखें लाल क्यों है? जो रूही है कुछ नहीं बोलती। तभी पूजा बोलती है मैं पूछ रही हूँ कुछ बताओगी आप, क्या हुआ क्या है? तभी रूही ना एकदम से वो जाती है पूजा को एकदम से हक कर लेती है। पूजा वाज शॉक कि अचानक क्या हुआ। मिश्का भी एकदम से देखती है कि वो वो जाती है और बोलती है हुआ क्या है। इधर पूजा भी उसे हक करती है और बोलती है कि पहले बताइए तो सही हुआ क्या है। तभी पूजा को एहसास होती है कि उसके नेक्स्ट साइड में वो थोड़ी सी लिक्विड सी एकदम से गिरी, तो वो तो उसको अजीब सी लगती है, थोड़ी सी पीछे होती तो देखती है रूही की आँखों से आँसू आ रहे थे एक टक। पूजा ये देख के बहुत शौक थी और मिश्का भी, क्योंकि रूही तो कभी ऐसे नहीं रोती है, ये बहुत रेयर है कि रूही की आँखों में आँसू आती है। तो वो बहुत शौक थी। इधर पूजा एकदम से होती कि अरे रो क्यों रही हो, कि क्या हुआ आपको, हाँ क्या हुआ, क्यों रो रहे हो आप? तभी वो बोलती कि वो वो तो, तो, कुछ नहीं। तभी वो पूजा फिर से उसे हक करती है, बोलती कि प्लीज़ पहले रोना बंद करिए, अरे मैं मैं आपको रोते हुए नहीं देख सकती, बोलिए ना क्या हुआ। तभी मिश्का भी बोलती कि अरे बोलना क्या हुआ, ये एक तो ना तू तो कभी रोई नहीं है यार, ये तेरी इस तरह से रोना हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, बोल क्या हुआ। तभी रूही एकदम से बोलती कि Natasha Oberoi fall in love with Pooja. जैसे पूजा ये सुनती है वो थोड़ी सी पीछे हो जाती है और बोलती है कि क्या क्या बोल रहे हो आप। तभी वो बोलती कि हाँ वो आपसे प्यार करती है, अभी अभी उसने बताया है, उसने कहा है कि मैंने नया चीज़ को चूज़ की है तो कॉम्पिटिटर तो होनी चाहिए ना।
तभी वो बोलती कि पागल हो गए हो क्या? क्या बात करती हो? तभी मिश्का भी बोलती अरे तू भी क्या उसकी बातों में आ गई? ऐसी थोड़ी ना होता है यार। देख, तू तू पूजा से प्यार करती है, पूजा तुझसे प्यार करती है, बात ख़त्म, यहाँ पे थर्ड पर्सन एंट्री नहीं कर सकती यार। तू भी इतनी डर इतनी डर। तभी रूही बोलती कि पता नहीं, मैं, मैं नहीं चाहती इनको खोना। तभी पूजा बोलती कि अरे आप मुझे नहीं खोगी। अच्छा ठीक है, उनको मुझसे प्यार हो गई उस चीज़ के लिए मैं क्या कर सकती हूँ? मैं तो नहीं करती ना, और ना ही मैं रोक सकती हूँ उनको मुझसे प्यार करने के लिए। आप सोचिए ना, देखिए वैसे भी इस मामले में मैं बहुत कच्ची हूँ, मुझे पता नहीं है। हाँ उनकी बातें बहुत अजीब लगती है मुझे, ये मैंने कल भी आहाना को बोली थी और मुझे अजीब लगती है, पर इसका मतलब ये थोड़ी ना, देखिए आप पहले ना ये बात को अपने दिमाग में रखिए कि I love you. दूसरी बात मत सोचिए आप कि कौन क्या बोलती है क्या नहीं। मैं आपसे प्यार करती हूँ, सिर्फ आपसे, ठीक है? शांत हो जाइए। लेकिन रूही की मन में वो चीज़ रह गई थी, तो चलिए देखेंगे आगे क्या होता है, रूही कैसे इस चीज़ को ट्रैवल करी और नताशा क्या वो वाकई में पूजा से प्यार करती है, जानेंगे अगले कुछ एपिसोड में। तब तक अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, ढेर सारा प्यार बांटिए, हमें अपनी दुआओं में कभी कभार याद कर लेना। तो love you all guys, see you soon, tata bye bye, खुदा हाफिज़।